तो फर्स्ट यहाँ पे देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन क्या, she expects that her son. यहाँ पे तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे। अब आपको यहाँ पे एक्सपेक्ट की बात हो रही है, she expect that her son can return, may return, should return. तो देखिए जब भी अगर हम पॉसिबिलिटी की बात करते हैं, ठीक है, बात पॉसिबिलिटी की हो तो यहाँ पे क्या करना होगा आपको, किसका यूज़ करना होगा, मे का यूज़ करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, she expects, expects, she expects that her son may return, है ना, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे question, if we request her, if we request her she dash to college, if we request her she dash to college, must give a lift, might give a lift, can give a lift. क्या यहाँ होगा आंसर, ठीक है। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो ये पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी भी जो कि आपको पता नहीं कि ये चीज़ होगा भी कि नहीं है। तो इस तरह के क्वेश्चन को कहते हैं, इस तरह के जो यूज़ को कहते हैं रिमोट पॉसिबिलिटी, रिमोट पॉसिबिलिटी, ठीक है। तो रिमोट पॉसिबिलिटी की अगर जब बात होता है तो वहाँ पे क्या होगा, माइट का यूज़ होगा, ठीक है, माइट का यूज़ होगा, ध्यान रखिए, कैन का नहीं, मस्ट गिव नहीं होगा, बल्कि माइट गिव अ लिफ्ट, ठीक, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी होगा। रिमोट पॉसिबिलिटी के लिए आप माइट गिव अ लिफ्ट का यूज़ करेंगे, मीन्स कि माइट का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या भाई कि all felt that he dash a cheat. अब देखिए यहाँ पे क्या हो सका होगा, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखिए फेल्ट लिखा हुआ है, है ना। सबसे पहले आपने फेल्ट देखा तो ये तो, ये तो आपसे पता चल रहा है कि पास्ट में, उसके बाद दैट लगा है, उसके बाद सेंटेंस है। तो जब भी दैट वाला सेंटेंस होता है तो ये क्या है, एक तरह का इनडायरेक्ट सेंटेंस है, ठीक है। नरेशन आपने पढ़ा होगा तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट, तो इनडायरेक्ट वाले सेंटेंस में दैट के बाद जो होता है ये रिपोर्टिंग वर्ब है, ये क्या आपका रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। तो रिपोर्टिंग वर्ब है, ठीक है, उसके पहले क्या है ऑल फेल्ट, ये भी पास्ट में है। अब जब यहाँ पे क्या हो रहा है कि रिपोर्टिंग वर्ब जब यहाँ पर क्या होगा पास्ट में होगा, ठीक, all felt that he dash a cheat, तो यहाँ पे क्या होगा माइट बी अ चीट होगा, ठीक है। रिपोर्टिंग वर्ब भी क्या होगा आपका, जब यहाँ पे रिपोर्टेड क्लॉज पास्ट में है तो आपका रिपोर्टिंग वर्ब भी क्या होगा, ये भी पास्ट में होगा, ठीक है, ये भी पास्ट में होगा। अब पास्ट के लिए हम क्या यूज़ करते हैं यहाँ पे, पास्ट की पॉसिबिलिटी की अगर बात हम करें तो पास्ट की पॉसिबिलिटी के लिए हम माइट का यूज़ करते हैं, ठीक है। Might be a cheat, all felt that he might be a cheat, ठीक है। तो ध्यान रखिए इनडायरेक्ट सेंटेंस में रिपोर्टेड वर्ब पास्ट में हो तो रिपोर्टिंग वर्ब भी पास्ट में होगा। इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो होगा ना तो कैन होगा ना तो मे होगा, बल्कि माइट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि dash I go out question mark asked her son. यहाँ पे क्या होना चाहिए? अगर यहाँ पे बात हो रहा है ask her son, ask her son means what, what means की परमिशन, ठीक है, परमिशन की बात हो रही है। जब क्वेश्चन परमिशन का हो तब वहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, तब वहाँ पे यूज़ करते हैं मे का। May I go out question mark ask for ask her son, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। The son asked his mother if he dash, the son asked his mother if he dash. अब यहाँ पे क्या आपको करना होगा, फिर से वही सवाल, ठीक है। आस्क दिख, दिख रहा होगा तो एक तरह से फिर से इनडायरेक्ट सेंटेंस है। इनडायरेक्ट सेंटेंस में मैंने अभी बताया था रिपोर्टेड वर्ब अगर पास्ट में है तो रिपोर्टिंग वर्ब भी क्या होगा आपका, वो भी पास्ट में होगा। तो रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट के लिए हम क्या भी मैंने बताया आपको माइट का यूज़ करेंगे। The son asked his mother if he might go out, ठीक है। तो ध्यान रखिए रिपोर्टिंग जो यहाँ पे क्लॉज है, रिपोर्टिंग क्लॉज जो आपका है, या रिपोर्टेड वर्ब की बात करते हैं। रिपोर्टेड वर्ब अगर यहाँ पे जो है आपका पास्ट में है तो रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग वर्ब भी क्या होगा, पास्ट में होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा where reporting verb in the past और वो पॉसिबिलिटी की बात हो तब वहाँ पे माइट का यूज़ करते हैं, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है dash our king live long. अब यहाँ पे मे मस्ट शुड what क्या होगा यहाँ पे, ठीक है। तो जब, जब भी आप विश की बात करें, जब भी आप विश की बात करते हैं, किसी की कामना की बात करते हैं, किसी के लिए प्रेयर या दुआ की बात करते हैं, किसी के लिए दुआ की बात करते हैं, किसी के लिए विश की बात करते हैं, तब वहाँ पे आप मे का यूज़ करते हैं। May our king live long, clear. चलिए नेक्स्ट क्या है कि we eat so that, we eat so that we dash live. अब क्या है कि हम लोग इसलिए खाते हैं कि हम लोग जीवित रहें। क्या है, एक उद्देश्य है, एक पर्पस है। जब पर्पस की बात हो, जब पर्पस की बात हो तब हम क्या यूज़ करेंगे वहाँ पे, यहाँ पे मे की बात करेंगे, ठीक है। We eat so that we may live, क्या नहीं, माइट नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि he went there so that, फिर से नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फिर से ये पर्पस है, लेकिन ये पास्ट में पर्पस की बात कर रहा है, ठीक है। He went there so that dash borrow money, ठीक है। We went, he went there so that he dash borrow money, फिर से यहाँ पे पर्पस की बात हो रहा है, ठीक है। तो मैंने अभी बताया था पर्पस के लिए क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे मे का यूज़ करते थे पहले वाले सेंटेंस में, सेवन वाले क्वेश्चन में, लेकिन यहाँ पे सेंटेंस क्या है, ये पास्ट में है। तो पास्ट के लिए मैं क्या बताया, यहाँ पे आप माइट का यूज़ करेंगे। जब सेंटेंस पास्ट में हो तो आप क्या यूज़ करेंगे, माइट। प्रेजेंट में हो तो मे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि she advise that I dash curtail expenditure, ठीक, यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे she advise that I dash curtail expenditure. तो देखिए कोई चीज़ अगर बात किसी चीज़ का हो रहा है, फ्यूचर इन पास्ट की बात हो, ठीक है, फ्यूचर इन पास्ट की बात हो मीन्स कि सी एडवाइस, उसने सलाह दिया कि what I dash curtail expenditure. Advice है कि भाई, अ, फ्यूचर में, पास्ट में कोई बातें बता बोला जा रहा था कि फ्यूचर में आपको ऐसा करना चाहिए, तो वहाँ पे इस तरह के सेंटेंस को कहते हैं future in past. Future in past वाला अगर सेंटेंस हो तब हम क्या यूज़ करते हैं वहाँ पे शुड का करते हैं कि I should curtail expenditure. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि you dash him that gambling would ruin him. ठीक है, ये तो जाहिर सी बात है गैम्बलिंग क्या करता है, किसी भी के भी जीवन को वो क्या करता है, बर्बाद कर देता है। ठीक है, तो you dash what, अब यहाँ पे क्या यूज़ करना चाहिए हमें, तो देखिए यहाँ पे you dash him that, that gambling would ruin him. जब याद रखिएगा यहाँ पे obligation in the past, obligation in the past की जब बात हो, इसका लिख लीजिएगा obligation in the past, obligation in the past की अगर बात हो तब हम क्या यूज़ करते हैं वहाँ पे, शुड के साथ तो हैव होगा ही होगा। ठीक है, should have verb का थर्ड फॉर्म, यहाँ पे should have warn, you should have warned him that gambling would ruin him. ठीक है, क्लियर। तो ऑब्लिगेशन की बात हो, जब पास्ट में अगर कोई आपको बताया जा रहा है, पास्ट में कोई बातें कहा गया था कि, अ, और उसमें एक आपको ऑब्लिगेशन किया गया था कि आप ऐसा नहीं करेंगे वरना आपके जीवन को, आपका जीवन बर्बाद हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करते हैं, शुड हैव वाला यूज़ करते हैं। और शुड हैव के साथ तो पता है वर्ब का थर्ड फॉर्म ही लगता है, है ना, तो शुड हैव वाला यूज़ करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्या है कि वी इंजॉयड, सॉरी हाँ, we enjoyed the movie you dash there. हम लोगों तो, हम लोगों ने मूवी को एंजॉय किया, फिर कहा जा रहा है कि you dash there, क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे क्या होगा, you should have been there. ठीक है, you should have been there. ठीक, फिर से वही वाला क्वेश्चन था, सो, जैसे कि इसके पहले वाला था should have warn, उसी तरह अगर हम बात करें ऑब्लिगेशन इन द पास्ट की बात हो, सेम क्वेश्चन है। अगर ऑब्लिगेशन की बात हो, अगर कोई चीज़ एक्सप्रेस किया जा रहा है ऑब्लिगेशन का पास्ट में, तब हम क्या यूज़ करते हैं, शुड हैव. ठीक है, तो शुड हैव बीन there यहाँ पे करेक्ट होगा आंसर। क्लियर। चलिए हम्म, आगे बढ़ेंगे सवाल पे। आगे जो सवाल है, dash you work hard you will pass. जब कंडीशनल सेंटेंस की बात होता है, जब कंडीशन की बात होता है, तब हम क्या यूज़ करते हैं, dash you work hard you will pass. जब कंडीशनल सेंटेंस होगा तो वो क्या होगा, और कंडीशनल सेंटेंस वाला जो बाद उसका जो क्लॉज होगा या सेंटेंस होगा वो क्या होगा। तो याद रखिए कंडीशनल सेंटेंस के बाद वाला जो सेंटेंस होगा वो होगा फ्यूचर में, तो उसके पहले वाला जो सेंटेंस होगा वो होगा क्या, यहाँ पे जो होगा आपका क्या होगा, यहाँ पे होगा, और कहाँ गया क्वेश्चन नंबर, हाँ ठीक है, यहाँ पे होगा प्रेजेंट में, ठीक है, ये होगा प्रेजेंट में। तो प्रेजेंट के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, शुड। शुड इक्वल टू यहाँ पे इफ भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, if you work hard you will pass. तो कहने का मतलब कंडीशनल सेंटेंस वाला जो क्लाउज होगा वो होगा प्रेजेंट इंडेफिनिट में, और उसके बाद वाला होगा फ्यूचर में, ठीक है। जैसे कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या होगा, should, should you work hard या if you work hard you will pass. Next क्या है, I told him that I dash leave next day, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है क्वेश्चन में, अगर आपकी कोई यहाँ पे बात हो रही है, ड्यूटी की बात हो रही है, ऑब्लिगेशन की बात हो, I told him that I dash leave next day, तो यहाँ पे क्या होगा, जब आप, आपका एक कोई ड्यूटी है या ऑब्लिगेशन है तब आप क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे आप शुड का यूज़ करेंगे। I told him that I should leave next day, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि make haste lest you dash late, ठीक है। जब यहाँ पे पर्पस की बात हो, फिर से अगर पर्पस की बात हो, बात पर्पस की हो कि मेक हेस्ट जल्दी करो वरना, है ना, निगेटिव सेंस देता है। लेस्ट क्या देता है यहाँ पे, निगेटिव सेंस देता है, याद रखिएगा, निगेटिव सेंस देता है कि मेक हेस्ट जल्दी करो वरना you what you should get late. तब यहाँ पे क्या होगा, शुड वाला यहाँ पे आएगा, ठीक है, शुड वी वन। चलिए नेक्स्ट क्या है भाई, she dash work hard if she wants to top the merit list, ठीक है, if she wants to top the merit list she dash work hard, she dash work hard. अब यहाँ पे क्या होगा, जब आपका कोई नेसेसिटी हो, बहुत ही नेसेसिटी की बात हो, नेसेसिटी ये तो बहुत ज़रूरी है ना कि अगर आपको मेरिट लिस्ट में नाम, मेरिट में आपका टॉप में नाम अगर चाहते हैं, यदि आप मेरिट में टॉप में नाम चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, ये आपका नेसेसिटी है, सी मस्ट वर्क हार्ड, आपको अवश्य करना चाहिए कड़ी मेहनत, ठीक है, या ऑब्लिगेशन की बात हो। चलिए नेक्स्ट क्या, she dash alone as it was raining heavily, ठीक है, क्यों, क्योंकि क्या हो रहा था, बारिश बहुत जोरों से की हो रही थी, सी डैश अलोन, तो क्या होना चाहिए यहाँ पे, जब आप ऑर्डर ऑफ स्पीकर की बात करते हैं, ऑर्डर ऑफ स्पीकर की बात करते हैं, वहाँ पे एक क्या होना चाहिए, एक ऑब्लिगेशन के तौर पे यहाँ पे क्या होना चाहिए, मस्ट नॉट लीव, ठीक है। She must not leave alone चूँकि इट वॉज रेनिंग हैवली, ठीक है। शुड नहीं, शुड होगा नहीं, ठीक है, और मस्ट नॉट हैव लेफ्ट भी नहीं होगा, ठीक। चलिए बात समझ में आ गई। जब यहाँ पे ऑर्डर ऑफ स्पीकर की बात हो तो यहाँ पे आप जो है मॉडल वर्ब जो मस्ट है आप उसके साथ जाएंगे, not leave alone as it was raining heavily, ठीक है। कोई पास्ट की कोई ऑब्लिगेशन की बात नहीं हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि she dash alone as it is raining heavily. अच्छा सेम क्वेश्चन डबल रिपीट हो गया है क्या? चलिए सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं सवाल पे। I am sure the principal dash in his room, ठीक है, I am sure the principal dash in his room. जब स्ट्रांग पॉसिबिलिटी हो, जब स्ट्रांग पॉसिबिलिटी हो तब क्या यूज़ करना चाहिए? तब हमें यूज़ करना चाहिए मस्ट बी, ठीक है। I am sure the principal must be in the room, मैं श्योर हूँ कि प्रिंसिपल रूम में होंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। You dash obey your parents. अब देखिए पेरेंट्स की बात हो रही है और ओबे की बात हो रही है। ओबे मीन्स क्या है? आदर करना, पालन करना। तो यहाँ पे क्या है, मोरल जब ऑब्लिगेशन, पेरेंट्स के सेंस में क्या होता है, मोरल ऑब्लिगेशन, कोई नैतिक आपकी जिम्मेदारी हो, दायित्व हो, ऑब्लिगेशन। तो मोरल ऑब्लिगेशन के सेंस में हमें क्या यूज़ करना चाहिए? मोरल ऑब्लिगेशन के बाद जब भी हो, सिंपल में तो आप शुड का यूज़ करते हैं, सिंपल ऑब्लिगेशन, लेकिन अगर मोरल ऑब्लिगेशन की बात हो तो ऑट टू का यूज़ कर, करते हैं, ठीक है। दोनों का सेंस में चाहिए होता है, लेकिन ऑट टू का मतलब होता है मोरल ऑब्लिगेशन के सेंस में यूज करते हैं। You ought to obey your parents, आपको अपने पेरेंट्स का क्या करना चाहिए, ओबे करना चाहिए, आदर करना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, you dash stood by your sister when she was in difficulties. फिर से यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पे जो एक्शन हो रहा था पास्ट में उसको क्या किया जा रहा था, नेग्लेक्ट किया जा रहा था, है ना। You dash stood by your sister when she was in difficulties, जब वह डिफिकल्टीज में थी तो you dash stood by your sister, तो you ought to have होना चाहिए, ठीक है, you ought to और have stood by your sister. यहाँ पे देख रहे हैं कि स्टूड we to है, वॉज यहाँ पे फिर से पास्ट में है, तो पास्ट के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, पास्ट के लिए हम हैव का यूज़ करते हैं, ठीक है।
क्योंकि इसके पहले वाले सिर्फ ऑट टू मैंने बताया कि ऑट टू होता है, लेकिन ऑट टू हैव कब लगे, जब वो सेंटेंस पास्ट की बात करता हो, पास्ट के बारे में कोई पास्ट की चीज़ें के बारे में बात कर रहा हो और पास्ट में वो चीज़ निगलेक्ट किया जा रहा है, है ना। आपको अपने जो सिस्टर के साथ खड़े रहना चाहिए थे, जब मीन्स कि उसके साथ होने चाहिए थे जब उसका, जब वो मुसीबत में थी तो, ठीक है। पास्ट की बात हो तो ऑट टू हैव, और कहीं ना कहीं एक तरह से ऑट टू फिर से मोरल एक आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी बताता है कि आपको मोरल ऑब्लिगेशन यहाँ पे बताता है, आपको ये करना चाहिए था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि she told me that she dash English fluently and was very happy. देखिए अब यहाँ पे क्या करना होगा हमें, she told me that she, she could speak English fluently and was very happy. उसने कहा कि उसने इंग्लिश फ्लुएंटली बोला है ना, और इसकी वजह से वो बहुत खुश थी, इसके वजह से वो बहुत खुश थी। तो यहाँ पे क्या होगा आपका, could speak होगा। Could speak, जब कुड का यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक पास्ट की एबिलिटी के बारे में बात करते हैं, और जो एक्शन पास्ट में हुआ हो, पास्ट की एबिलिटी के साथ साथ, ठीक है, पास्ट की एबिलिटी के साथ साथ उसका एक्शन भी हुआ हो, तब ऐसे कंडीशन में हम कुड का यूज़ करते हैं, ठीक है। हालाँकि कुड का और भी यूज़ होगा, आगे आप देखेंगे, ठीक है। कुड का एक पोलाइट वे में भी यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पे कुड की बात अगर करें तो could speak, she told me that she could speak English fluently and was very happy, ठीक है। पास्ट की एक एबिलिटी है, आपकी एबिलिटी है कि आप बोल सकते हैं और इसकी वजह से आप खुश हैं। चलिए ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि dash you please help my son. अब देखिए यहाँ से फिर से वो आपको मैं बताना चाहता हूँ जहाँ की आपको कुड का एक, जहाँ पे पास्ट की एबिलिटी की बात हो रही थी, यहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट की बात होगी। यहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट की अगर जब बात हो तो क्या हम यूज़ करते हैं, तब उस सेंस में हम कुड का यूज़ करते हैं। Could you please help my son, could you please help my son, question mark, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि my friend did not, did not help me though he dash help, ठीक, my friend didn't help me though he dash help. अब देखिए डिड से यहाँ से फिर से पता चल रहा है कि ये पास्ट में है, ठीक है। और अगर पास्ट में है तो हमें क्या, पास्ट के लिए मैंने क्या बताया था कि कुड के साथ तो हैव होना चाहिए। My friend didn't help me though he could have help. फिर से कि पास्ट की एबिलिटी की यहाँ पे बात हो रही है, पास्ट की एबिलिटी की बात हो रही है यहाँ पे, तो कुड के साथ हम हैव का यूज़ करेंगे, ठीक है। My friend didn't help me though he could have help, ठीक है। मेरा जो दोस्त है उसने मेरी मदद नहीं किया, हालाँकि वो कर सकता था, है ना। तो पास्ट की जो एबिलिटी है लेकिन वो एक्शन में हुआ नहीं, लेकिन एक, एक पॉसिबिलिटी के सेंस में अगर बात करें तो यहाँ पे कुड, और चूँकि पास्ट में तो हैव का यूज़ करेंगे। यहाँ पे भी देखते हैं हेल्प से पता चल रहा है ये पास्ट में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि he dash catch the first train tonight.
यहाँ पे पता है जब एक्सप्रेस कोई प्लान को आप एक्सप्रेस करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, कोई आपका प्लानिंग है और जो आप, अ, करने वाले हैं, ठीक है, जो आने वाले, अ, रिसेंटली फ्यूचर में आप जो करने वाले हैं, वहाँ पे ऐसे सेंस में सेंटेंस में क्या होना चाहिए, तो ऐसे सेंस में जो सेंटेंस बनेगा ही इज़ टू, ठीक है, he is to catch the first train tonight, was नहीं, is to have नहीं, ठीक है, वॉज नहीं, is to have नहीं, ठीक है। यहाँ पे टू प्लस इन्फिनेटिव वाला केसेस है, यहाँ पे टू प्लस इन्फिनेटिव वाला केस है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं कि, अ, यहाँ पे क्या होगा, आपका फ्यूचर इन द पास्ट वाला सेंटेंस है। ये क्वेश्चन क्या है, फ्यूचर इन द पास्ट। आपने पास्ट में कुछ चीज़ सोचा था कि भाई फ्यूचर में ये चीज़ कर लेंगे। She told me that she dash go to Mumbai next month. तो पास्ट में एक बात हुआ था कि मैं अगले महीने क्या करूँगा, मुंबई के लिए जाऊँगा। तो ऐसे में हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कौन से मॉडल वर्ब का यूज़ करते हैं, ऐसे में हम जो यूज़ करते हैं वो करते हैं यू. वो क्या यूज़ करते हैं, she tell, she told me that, she would go to Mumbai next month, ठीक है। तो अगर पास्ट की बात हो तो आप क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, वुड का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या कि he dash go to college daily by bus in his college days. Habitual action की बात हो रही है, है ना। जब हैबिचुअल एक्शन की बात हो, हैबिचुअल एक्शन की बात हो, अब कॉलेज डेली जाना है बस से, तो भाई उसका तो रोज़ का काम है, डेली का काम है। तो यहाँ पे क्या यूज़ होगा, ऐसे सेंस में आप शुड नहीं लगाएंगे, विल नहीं लगाएंगे, आप वुड का यूज़ करेंगे, ठीक है। He would go to college daily by bus in his college days, ठीक है। चलिए, क्योंकि, अ, हैबिचुअल एक्शन में वुड का, यूज टू का हम लोग यूज़ करते हैं, या फिर बी यूज टू का यूज़ करते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्या है कि dash you please help my son. अच्छा, एक फिर से एक वही क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, फिर से पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, वुड का यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि my friend dash visit me every Sunday when I was ill, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, option was use to, use use to या यूज टू, है ना। तो देखिए जब आपका ये पास्ट की रूटीन बात कर रहा है, है ना, ये पास्ट की बात हो रहा है ना, my friend dash visit me every Sunday when I was ill, जब मैं बीमार था, तो ये पास्ट का क्या है, आपका रूटीन बताता है, R O U T I N. Past का रूटीन जब बताए तब आप ऐसे केस में आप क्या यूज़ करेंगे, यूज टू का यूज़ करेंगे। My friend use to visit my every Sunday when I was ill. आप जैसे ही दूसरा क्वेश्चन देखेंगे तो यहाँ पे कुछ चीज़ें चेंज होता हुआ नजर आएगा, ठीक। देखिए यहाँ पे ये Deepu dash getting up early in the morning, Deepu use to getting up early in the morning या Deepu is to getting up early in the morning. तो यहाँ पे जो होगा Deepu use to इज़ यूज टू होगा, ठीक है, इज़ यूज टू, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा use to is also used as an adjective. इसको जब एडजेक्टिव के फॉर्मेट में, एडजेक्टिव के रूप में जब यूज करते हैं तब हम क्या इसे यूज़ करते हैं, बी प्लस यूज टू के सेंस में यूज़ करते हैं। बी में इज एम आर कुछ भी हो सकता है, वॉज वर कुछ भी हो सकता है। तो बी के लिए हमने यहाँ पे इज लगा और यूज टू तो होगा, ठीक है। जब हम क्या करते हैं, यूज टू को कैसे यूज़ करते हैं, एडजेक्टिव के सेंस में यूज़ करते हैं। यूज टू को एडजेक्टिव के सेंस में यूज करते हैं तो ठीक है। चलिए क्लियर। और लास्ट का क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि ही डेयर्स हिज राइवल। यहाँ पे डेयर का मतलब समझिएगा, जब आप प्रिंसिपल वर्ब की तरह यूज करते हैं, प्रिंसिपल जब वर्ब का यूज़ करते हैं तब क्या यूज़ होगा, और जब ऑक्सिलरी वर्ब की तरह यूज़ करते हैं तब क्या होगा। प्रिंसिपल वर्ब की तरह जब यूज़ करेंगे तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, डेयर में जो है एस आप देख रहे हैं ना, डेयर में जो एस लगा हुआ है ये एस लगता है प्रिंसिपल वर्ब की तरह यूज होता है तब, ठीक है। जैसे ही डेयर्स के बाद फिर क्या होगा, टू, ठीक है, डेयर्स टू अब्यूज। लेकिन अगर ये ऑक्सिलरी वर्ब की तरह यूज़ होता, ऑक्सिलरी वर्ब की तरह यूज़ होता तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे डेयर में एस नहीं लगाते। She dare not go there, she dare not go there. लेकिन चूंकि अगर यहाँ पे प्रिंसिपल वर्ब की तरह यूज़ हो रहा है तो यहाँ पे क्या यूज़ किया जाएगा, ही डेयर्स, एस या एस वहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है। और उसके बाद टू प्लस बी वन का यूज़ होगा जो होगा ही, ठीक।